नमस्कार, मैं दोक्टर प्रकाष्षेन श्रमा, देपार्टमेंट अच्छिलर, आज हम EIA के बार में पड़ेंगे, इन्वार्मेंटल इंपेक्ट असेस्मेंट, तो EIA या इन्वार्मेंटल इंपेक्ट असेस्मेंट, एक श्टेडी है, इस ताइप अफ श्टेडी तो प्रे इंवार्मेंटल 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 इंवार्में इस्तमार्पनितमि रिवया औल मेरे बेस्ख वर्थ शेख निया जायानितति हुः पुछ्टिल यूमन हेल्थ इम्पेक्ट, इन्वियर्मेंटल कॉस्ट और बैनिफिट्स नाव जो नया एक्ट है उसके हिसाब से अब ई आई ए इन्वियर्मेंटल इम्पेक्ट असेस्मेंट को 29 केटेग्री की डवलप्मेंटल अक्टिविटीज में जिनमें 50 क्रोर या ज्यादा से इन्वेस्ट होता है उनके लिए इसे मेंड़ेटरी कर दिया गया है तो ए इस सिस्टेमेटिकली एग्जामीन करता है बेनिफिशल इफेक्ट को अस वेल आज एड़र्स कंसेक्वेंट्स अव थे प्रोजेक्ट और इंशॉर थे इस इफेक्ट्स अर टेकन इंट अकांट दूरिं प्रोजेक्ट दिजाइं इक प्रोजेट्स 말़ोईट्स अबदोडाथ Ö एडिफेक्ट्स अलब को अफेट। इस पूथनर । इस इस एो, सरा कोृब को अवेल एणनुराथ इफेक्ट करन प्रोजेट्स अव्छेट्स अवेल सुथिग इस अवेल बाद्स ओिजिजग प्रोजेटर्स अवे इस्ट करेंदेजर के अलन रटीजर इमनेनल और अपरोज़ और अल्रश क्या घार आले धे तर दिशोड ही चाहत is कि अफर्साथ मेड स्पनीलागू इमनेल साथ्सिस्मेनमेनल व्डी चाहत은ै लिज चेजहात की अर सहती प्रेशाँ प्रेश्यापnia प्रेस्तिर्स एव झादें ल्डड़ प्रतुस्यों एव झार्डियों एपक्र ट्राष रॉड़ू्टिधर रे इजा दिल्ड़ूंग प्रक्राफिक तिल्ड़ टो एंपिस्टें के इल्ड़ू टूल टूल सुनुनंगा प्रप्ड़ चीत माद़ियो नीर्यं जोनाविलस फरे प्रेट, फॉ्स नीड़ ए बडर्गान चाइक्ट स्विप्क फोज्ड जख़कर्णी ऑो फ ने रचानी ऑन्या पो मेंट अन्या घच्ट अजनिया जिए तर रॉड़कर चाहिए नीडिक वा प्रेक्टन अन्याश्ट राफिस्ट इस भीशग खेंगे अन्याश्टे इस ड Let's take a brief evolution of EIA. EIA is one of the successful policy innovation of the 20th century, particularly for environmental conservation. Before 1976, there was no EIA. But today, we have a formal process. EIA as a mandatory regulatory process originated in 1976 when Planning Commission asked the Department of Science and Technology to examine the river valley projects for an environmental angle. Now, from that, in pre 1970s, as I earlier told, there was a limited consideration given to environmental consequences. In early 1980s, EIA was a developed but not so robust EIA that means Environmental Assessment. Early 1980s में, जो Environmental Assessment था, उसमें Land Use Planning Process को समिलित कर लिया गया था. साथी साथ पब्लिक इन्वर्मेंट की भी बात आने लग गई थी. इंफेसिस, इंफेसिस, इंकॉलोजिकल मॉड्लिंग, प्रेडिक्शन इवेल्यूएशन पे दिया जाने लगा था. लेकिन, सन 2006 में, जब नया EIA Legislation आया सितंबर 2006 में, तो परिद्रश्य में बदलाव आया. अभी तक जो EIA की प्रोसेस थी, EA याने की Environmental Assessment Central Level पर होता था, बड़े प्रोजेक्ट पर होता था, Limited Categories में था, लेकिन अब यहाँ 29 different categories में, यह EIA mandatory किया गया, जहाँ 50 करोडिया उससे ज़्यादा का investment हो. साथ ही साथ, जो Honours था for Clearing Projects, वो State Government पर आ गया, जो पहले कीवल सेंटर पर था, depending on the capacity of project. So, अब Environment Clearance लेना mandatory हो गया है कई प्रकार के प्रोजेक्ट में, जो की Mining Projects हैं, जो की Industrial Projects हैं, Thermal Power Plants से Related Projects हैं, River Valley Projects से, Multi Perverse, Irrigation, Infrastructure Development, Nuclear Power Plants से Related Projects, यह सारे प्रोजेक्ट इसमें सम्मिली थें. Now, Short में हम इसकी Process को समझेंगे, उससे पहले हम अभी भात करें थे, कि नया जो Legislation है, वो सितंबर 26 में आया, जिन्होंने Mandatory किया Mining, Thermal, River, Infrastructure, Infrastructure में आप देखें, रोड आजाता है, Highway, Port, Harbor, Airport, यह सारे के सारे आजाते हैं. तो जहां 1994 का जो EIA Notification था, वहाँ पर सेंटर के पास थी जिम्मेदारी, अब यह ओनर्स किस पर आगया? इस्टेट गवर्मिन्ट पे. तो जो Activities Coastal Regulation John 1991, Coastal Regulation John Act 1991 में Permissible की गई थी, उनको भी Clearance की अब आवश्यक्ता है. अब चलिए हम Process की बात करते हैं, EIA Process. तो EIA Process जो है, उसमें कई Steps बहुत आवश्यक हैं. जनरली यहां पर 8 Steps हम लेके चलते हैं. यहां जादा Steps आपको दिखा रखी हैं. लेकिन इन सभी में जो Common है वो यह है कि EIA Process की सुरवात Screening से की जाती है. ताकि यह Ensure किया सके कि Time और Resources जो Proposal के वक्त ही Direct की जा रहे हैं, वो Properly Use हो सके. प्रपोजल के वक्त ही Screening Properly में हो सके. तो EIA की जो सबसे पहली Step है, वो है Screening which determines whether the proposed project require an EIA and if it does, then the level of assessment required. तो Screening में सबसे पहले Project की फौरी तोर पर यह परताल की जाती है कि उसमें EIA की आवशक्ता है भी या नी? और अगर EIA की आवशक्ता है, तो किस इस तर के EIA की आवशक्ता है? Second stage जो काम में ली जाती है, that is Scoping. This stage identifies the key issues, क्या मुख्य मुद्धे हो सकते हैं and impacts that should be further investigate. किस प्रकार के उसमें मसले हो सकते हैं, मुद्धे हो सकते हैं और किस प्रकार का impact उसके अंदर हो सकता है, जिनको आगे investigate करना ज़रूरी है, उन्हें identify करता है. Scoping के तहट ही ये भी निर्धारित किये जाता है कि EIA process की क्या दाइरह होगी, उसकी boundary क्या होगी और उसका time frame क्या होगा. तीसरा जो point आता है, that is called impact analysis. तो impact analysis में दो चीज़ें आती हैं, one is collection of best line data और impact prediction. तो यहां इस process के अंदर, baseline data जो कि उस छेत्र में, scoping के दौरान, जो मुद्धे निकल के आया थे, केवल उनी से related baseline data collect किया जाता है, identify और predict किया जाता है कि environmental and social impacts उस project की क्या हो सकते हैं, और उसका क्या significance हो सकता है, तो यह दोनों point आप अगर इसको club करना चाहें, तो impact analysis में club कर सकते हैं, बहुत important यह step है, next step है, that is called mitigation, mitigation step के अंदर, EIA process में यह recommend किया जाता है, कि किस प्रकार के actions ली जाएं, ताकि जो potential adverse environmental and social consequences हैं, उस प्रपोस्ट प्रोजेक्ट के, जो कि developmental activities से related है, उन्हें किस प्रकार से avoid या reduce किया जा सके, साथी साथ, जो result हैं, उन्हें एक report के form में पेश किया जाता है, जो कि decision making bodies और जो other stakeholders से उनके साथ में share की जाती हैं, लेकिन यहीं पर सारा काम final नहीं होगा, final EIA report से पहले और decision making से पहले एक और important step है, that is called public hearing, यहाँ पर जितने भी concerned stakeholders होते हैं, खास तर पर जो public है, उससे अपनी बात रखने का मौका दिये जाता है, ताकि वो उस developmental activities के बारे में अपने view रख सके, उसकी जो चिंता हैं, वो व्यक्ट कर सके और उनके decision making process के अंदर समिलित किया जा सके, EIA report और public hearing के जो निश्कर्स हैं, उनके आधार पे decision making step पे आय जाता है, इस step के अंदर यह निर्धारित किया जाता है, कि क्या project को reject कर दिया जाना चाहिए, क्या project को approval मिलना चाहिए, और क्या project में कुछ शुधार किया जाने चाहिए, ताकि जो adverse consequences हैं, उनको और कम किया जा सके, और public की जो grievances हैं, उनको properly address किया जा सके, इसके बाद में, EIA report के आधार पे और decision के आधार पे एक environmental management plan तयार किया जाता है, जो कि actually एक post monitoring हम इससे कह सकते हैं, तो यहाँ पर project commission हो चुका है, अब यह environmental management plan यह check करता है, इंशोर करता है कि जो project के तहत, जो possible consequences थे adverse particularly, जो impacts हैं, वो impacts उस limit के, उस legal standards के beyond न जाएं, जो limit इस EIA process में तै की गई हैं, जो reduction करके उससे beyond न जाएं, और EIA report के अनुसार ही उसका, जो mitigation processes हैं, जो mitigation measures से उनका proper इस्तेमाल हो रहा हैं या नहीं हो रहा, तो यह monitoring और implementation के लिए यह step हैं, इसके बाद, इसी step में आता है, कि अगर अभी भी impacts जादा हो रहे हैं, तो ऐसी स्तिती में assessment of alternative delineation of mitigation measures, यह सारी की सारी, और risk assessment, यह सारी की सारी जो चीजें हैं, यह post monitoring के अंदर आती हैं, तो यहाँ पर EIA के जो कुछ अलग-अलग forms हैं, like HIA, जो कि Health Impact Assessment के लाता है, SIA, Social Impact Assessment के लाता है, जरूत के आधार पर इनको भी कामें लिये जाता है, इसके अलावा एक Strategic Environment Assessment, SEA भी होता है, इनके बारे में हम आगे detail में सब में चर्चा करेंगे, हम बात करें कि कौन-कौन से stakeholders हैं या ये process में, तो EIA process में जो stakeholder है, वो project propose करने वाला environmental consultants, जो उसे environmental consultancy दे रहे हैं, उस state या national level के CPCB या state PCB, Public Impact Assessment Agency, और Regional Center of MAIRF, ये सारे इसके stakeholders से, हम EIA के बारे में details next time पर देखेंगे, हर step के बारे में details पर देखेंगे, बन्ने वाद,